नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Larsen and Toubro Infotech Limited के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब देख लेते हैं रिजल्ट्स को। यहाँ पर रिजल्ट हैं कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं मिलियन में। बात करेंगे रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं सितंबर 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं first number point total income की। सितंबर 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी अड़तीस हजार सात सौ बयासी मिलियन की। जून 22 क्वार्टर में ये हुई छियालीस हजार छह सौ उनहत्तर मिलियन की और सितंबर 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम हुई उनचास हजार सात सौ साठ मिलियन की। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेस में इनकम 28% बढ़ते हुए नजर आ रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे 7% की वृद्धि इनकम में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करेंगे अब एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। सितंबर 21 क्वार्टर में इकतीस हजार तीन सौ बासठ मिलियन के टोटल एक्सपेंसेस थे। जून 22 क्वार्टर में अड़तीस हजार एक सौ उनसठ मिलियन के टोटल एक्सपेंसेस हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में चालीस हजार सात सौ सैंतालीस मिलियन के टोटल एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 30% की वृद्धि एक्सपेंसेस में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें 7% की वृद्धि एक्सपेंसेस में होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो बात करते हैं सबसे पहले प्रॉफिट बिफोर टैक्स की। थर्ड नंबर पॉइंट दिया गया है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। सितंबर 21 क्वार्टर में 7,420 मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। जून 22 क्वार्टर में 8,510 मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में 9,013 मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात की जाए ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेस में हमें 21% की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 6% की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होती हुई नजर आ रही है। बात करेंगे अब फिफ्थ नंबर पॉइंट की, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, मतलब कंपनी के नेट प्रॉफिट की। सितंबर 21 क्वार्टर में 5,517 मिलियन के नेट प्रॉफिट थे। जून 22 क्वार्टर में 6,344 मिलियन के नेट प्रॉफिट हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में छह हज़ार सात सौ अंठानवे मिलियन के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें 23% की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे हमें 7% की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए नजर आ रही है। ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करें तो चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या ईयर ऑन ईयर हो, दोनों में ही हमें कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतर होते हुए दिखाई दे रहा है। कंपनी के जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी के ईयर ऑन ईयर रिजल्ट्स काफी शानदार हैं, 23% की प्रॉफिट में वृद्धि हुई है। धन्यवाद।